हेलो दोस्तों, welcome all. हाँ दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स के, बहुत सारे कैंडिडेट्स का एक शिकायत आई है कि उनके Marks 10 से 15 Marks, 20 Marks तक कम हो गए हैं। तो नॉर्मलाइजेशन क्या इतना ज़्यादा हुआ है? उनका ये पूछना है कि नॉर्मलाइजेशन कैसे हुआ है, कौन से शिफ्ट के Marks कम हुए हैं, कौन से शिफ्ट के Marks बढ़े हैं। बट एमपी एनएचएम ने सीएचओ के लिए ऐसा कुछ भी ऑफिशियली मेंशन नहीं किया। उन्होंने आपको ओवरऑल रैंक दे दी और आपके Marks दे दिए आफ्टर नॉर्मलाइजेशन। तो बच्चों का ये कहना है कि क्या करें, हम कैसे अपने हक के लिए लड़ें। तो आपके पास एक ऑप्शन है, आप सूचना के अधिकार के अंतर्गत उनसे मांग सकते हैं कि नॉर्मलाइजेशन के पहले मेरे Marks कितने थे, बाद में कितने थे और क्या प्रोसेस रहा। तो आइए इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगा कैसे आप सूचना के अधिकार के अंतर्गत अपना केस फाइल कर सकते हैं और उनसे जानकारी मांग सकते हैं। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि आगे की ऐसे ही सारी अपडेट्स आपको मिलती रहे।
तो बहुत सारे बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट है कि उनके जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है, नॉर्मलाइजेशन में उनके Marks ज़्यादा काट लिए गए हैं। किसी बच्चों का कहना है कि उनके 70 अराउंड Marks आ रहे थे, पर नॉर्मलाइजेशन के बाद उनके 55 या 60 Marks हो गए हैं, मतलब 10 से 15 Marks नॉर्मलाइजेशन में कम हो गए हैं। तो दोस्तों, आप एक स्वतंत्र देश में रह रहे हैं, आपको सूचना का अधिकार है। आप सूचना का अधिकार का फॉर्म भर के आप उनसे पता कर सकते हैं कि नॉर्मलाइजेशन के पहले आपके Marks कितने थे, नॉर्मलाइजेशन के बाद में कितने हुए हैं, और आप उनसे रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं कि आपने कौन-कौन से क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है, वो भी आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको एक फॉर्म फिल करना है और वो MP NHM Bhopal headquarter पे सेंड करना है, ठीक है। अब इसमें क्या है, सूचना का अंत, सूचना के अधिकार के अंतर्गत दो चीज़ें होती है दोस्तों। एक होते हैं सहायक लोक सूचना अधिकार और एक अपील होती है। तो पहले आप जो देते हैं वो होते हैं सहायक लोक सूचना अधिकार। यदि सहायक लोक सूचना अधिकार में आपको जानकारी नहीं मिलती 30 दिन तक, तो उसके बाद आप अपील कर सकते हो। तो 30 दिन का समय के लिए आपको रुकना पड़ेगा। यदि आज आप आ, कल यदि आप सूचना का अधिकार के लिए फॉर्म सबमिट करते हैं तो 30 दिन के समय के अंदर आपको जवाब आ जाएगा। यदि जवाब नहीं आता है तो फिर आप अपील कर सकते हो। कितना चार्ज लगेगा दोस्तों सूचना के अधिकार के लिए? सूचना के अधिकार के लिए आपको लगेगा 10 रुपये। आपको सिर्फ 10 रुपये पे करना होगा। और यदि 30 दिन के अंदर नहीं आती है जानकारी तो आप अपील कर सकते हैं। तो अपील करने के लिए आपको 50 रुपये पे करना होगा, ठीक है। अभी देख लेते हैं आप पेमेंट कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप पेमेंट भारतीय पोस्टल आर्डर से कर सकते हैं, मतलब आप स्टैम्प स्टैम्प चिपका सकते हैं। जैसे ही आप पोस्ट ऑफिस में जाएंगे तो आपको स्टैम्प दे देंगे 10 रुपये के। वो नॉन जुडिशियल स्टैम्प लेना है आपको। नॉन जुडिशियल स्टैम्प अपने फॉर्म पे चिपका के उसको भेजना है, तो 10 रुपये आपकी फ़ीस आपकी कैलकुलेट हो जाएगी, ठीक है। अभी देख लेते हैं दोस्तों
क्या फॉर्म, आपका फॉर्म फिल कैसे होगा, तो ये फॉर्म की लिंक मैं इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसका प्रिंट आउट निकालो, अपने हाथ से हैंडराइटिंग में इसको फिल करें एंड भर दें। अब क्या होता है दोस्तों कि एमपी में, एमपी एनएचएम में सूचना का अधिकार ऑनलाइन नहीं है या ऑफलाइन ही जाना पड़ेगा आपको, ठीक है। नेशनल लेवल पे भी ऑनलाइन हो चुका है, जैसे रेलवे वगैरह के एग्जाम में ऑनलाइन RTI आप फाइल कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको क्या देना है, आवेदक का नाम, आपका नाम जो एप्लीकेशन नेम है, फिर पूरा पता और ईमेल आईडी। ईमेल आईडी अच्छे से देना, सही ईमेल आईडी देना जो ईमेल आपका ओपन हो रहा हो, क्योंकि उसी पे आपके जवाब आएंगे, जो सूचना मिलेगी आपको उसी पे मिलेगी। उसके बाद दूरभाष क्रमांक, आपका मोबाइल नंबर, आवेदन पत्र का दिनांक, कौन से दिन, कौन से आपका आवेदन कौन सा था, जैसे MP NHM CHO है तो आपका आवेदन पत्र कौन से दिनांक, मतलब नोटिफिकेशन कब रिलीज़ हुआ था वो देना है। फिर कार्यालय का नाम, कार्यालय का नाम, कार्यालय का नाम क्या होगा आपकी एमपी एनएचएम, आपका एमपी एनएचएम के, के अंडर अंतर्गत आता है सीएचओ का वैकेंसीज, तो आपका कार्यालय का नाम हो जाएगा एमपीएचओ। चाही गई जानकारी, आप क्या चाहते हैं उनसे, तो स्पष्ट रूप में पॉइंट वाइज लिखना है कि हम ये चाहते हैं कि नॉर्मलाइजेशन के, नॉर्मलाइजेशन के पहले के Marks हमें बताया जाए, नॉर्मलाइजेशन के बाद के Marks बताए जाए, और हमारी, हमने कौन कौन से आंसर्स करेक्ट सही किए हैं और गलत किए हैं उसकी पूरी लिस्ट दी जाए, सारे क्वेश्चंस की हमारा रिस्पांस शीट दी जाए। तो रिस्पांस शीट भी आप डिमांड कर सकते हो, यदि उनके अंतर्गत आती होगी तो वो आपको प्रोवाइड करेंगे। तो इस पर बहुत बहुत स्पष्ट रूप से लिखना दोस्तों, स्पष्ट रूप से नहीं लिखोगे उनको नहीं समझ में आएगा तो वो आपका सूचना का अधिकार कैंसिल भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, क्यों चाहते हैं ये आपका। अब नेक्स्ट है क्यों चाहते हैं, क्यों चाहते हैं मैं आपको स्पष्ट मेंशन करना है कि मेरे मैं, जो नंबर अटैम्प्ट किए थे मैंने सत्तर नंबर से ज़्यादा आ रहे थे, पर जब रिज़ल्ट आया तो मेरे बीस से पंद्रह से बीस नंबर कम हो गए। तो मैं आ, सूचना के अधिकार के अंतर्गत जानना चाहता हूँ कि कितने नंबर मेरे नॉर्मलाइज हुए हैं और क्या नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला यूज़ किया है। आप यहाँ से उनसे पूछ सकते हो। फिर आवेदक के साथ अदा किए जाने वाले आ, प्रोसेस फीस दस रुपये, ठीक है, दस रुपये की प्रोसेस फीस लगेगी। क्या आवेदक गरीब रेखा के नीचे हैं? अब यहाँ पे एक चीज़ ये है कि यदि आप गरीब रेखा के नीचे आते हैं तो आपको कोई फ़ीस नहीं लगती, फ्री में होता है। तो आप गरीब रेखा के नीचे हैं तो यहाँ आप दे सकते हैं, ठीक है। और यदि गरीब रेखा से नीचे हैं तो यहाँ बीपीएल अंक सूची अनुक्रम दे दें और कोई स्टैम्प भी लगाने की ज़रूरत नहीं है दस रुपये की। अब उसके बाद आपका यहाँ अक्षर आप, आपके क्या सिग्नेचर आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ बोला है कि यदि आवेदक डाकघर से आवेदन प्रेषित किया जा, जाता है तो आवेदन पत्र के साथ दस रुपये के, आप क्या दस रुपये के नॉन जुडिशियल स्टैम्प या भारतीय पोस्टल ऑर्डर संलग्न करें। तो आप नॉन जुडिशियल स्टैम्प दस रुपये के चिपका दें। और कहाँ आपको भेजना है, आपको भेजना है MP NHM भोपाल के हेडक्वार्टर में। एमपी एनएचएम भोपाल के हेडक्वार्टर में आप जो एनवलप होगा उस पर भी लिखना सूचना का अधिकार, सूचना के अधिकार के अंतर्गत आपका एड्रेस जहाँ से भेज रहे हैं, फ्रॉम और टू, टू मतलब जिसको भेज रहे हैं। एनवेलप अच्छे से बना के अपनी पूरी जानकारी स्पष्टीकरण दे के कि क्यों चाहिए, क्या चाहिए, ताकि उनको भी समझ में आए कि क्यों बच्चा सूचना का अधिकार के अंतर्गत जानकारी मांग रहा है। तो ये था दोस्तों पूरा update RTI right to information, सूचना के अधिकार के अंतर्गत कैसे आप अपना डिटेल्स ले सकते हैं। मेरे साथ चैनल पर बने रहिए, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन दबाएं।